Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किसी gmail id को अगर अपने फ़ोन में login करना रहे तो किस तरीके से हम कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए फ्रेंड्स, पुराना फ़ोन है, उसका gmail id को मैं अपने न्यू फ़ोन में login करना चाहता हूं तो किस तरीके से login कर सकता हूं, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चले फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको अपने gmail ऐप को ओपन कर लेना है। तो चले फ्रेंड्स, हम अपने gmail ऐप को ओपन कर लेते हैं। Then उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको अपने google account के लोगो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऐड अनदर अकाउंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ऐड अनदर अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको गूगल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फिंगर मांगेगा तो फिंगर दे देना है। अगर आप कोई और पैटर्न या पिन लॉक लगाए हैं तो इस तरीके से डालकर यहाँ पर स्क्रीन लॉक को ओपन कर देना है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए यहाँ पर चेकिंग इन्फो लिखेगा। उसके बाद थोड़ी देर आपको यहाँ पर वेट कर लेना है। Then उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से जिस भी gmail id को आप login करना चाहते हो, यानी कि ओल्ड फ़ोन से न्यू फ़ोन में login करना चाहते हो, उसका gmail यहाँ पर आपको लिख लेना है। पहले तो gmail लिख लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स हम यहाँ पर अपना gmail लिख लेते हैं। तो आप भी इस तरीके से लिख लीजिएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैं अपने gmail account का यहाँ पर लिख लिया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको उसका पासवर्ड डाल देना है। जो भी पासवर्ड आपने बना रखा है उसी पासवर्ड को यहाँ पर डाल देना है अपने gmail id का। तो चलिए फ्रेंड्स हम अपने gmail id का पासवर्ड यहाँ पर डाल देते हैं। डालने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी gmail id इस तरीके से कुछ लिखे हुआ आएगा। तो यहाँ पर अगर आप अपनी gmail id का पासवर्ड सेव करना चाहते हैं, सेव वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एस I am इन का ऑप्शन आएगा, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर एक नया इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको फिर से I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। I agree वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी gmail id आपके स्मार्टफोन में login होना स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो गूगल सर्विस इस तरीके से लिखा हुआ आया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप अपने gmail id login हुआ नहीं कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी gmail id अगर login होगी तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो अभिनाथ पाल पाँच सौ उनतीस a greater than gmail dot com, यहाँ पर मेरा ये gmail id मेरे स्मार्टफोन में login हो गया। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने gmail id को login कर सकते हो अपने न्यू फ़ोन में। अगर ओल्ड फ़ोन में login की पहले से बना रखा था उसी gmail id को आप इस फ़ोन में नए फ़ोन में login कर सकते हो इसी तरीके से। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।